जरीपटका थाना क्षेत्र में एक अधेड़ व्यक्ति ने अपने घर में फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली है। आत्महत्या का कारण एक निजी कंपनी के मैनेजर सहित दो लोगों को बताया जा रहा है। इस बात का उल्लेख व्यक्ति ने अपने सुसाइड नोट में भी किया है। फिलहाल पुलिस ने इस मामले में आकस्मिक मृत्यु के साथ दो लोगों के खिलाफ आत्महत्या के लिए मजबूर करने का मामला दर्ज कर लिया है। साथ ही इस दौरान पुलिस ने एक आरोपी को गिरफ्तार भी कर लिया है।
आरोपियों में AMCL machinery limited कंपनी के एचआर मैनेजर अलंकार नगर मानेवाड़ा रोड निवासी उत्तम जनार्दन ताजने और नवनीत भट्टल का समावेश है। विगत 5 सितंबर की रात साढ़े ग्यारह बजे के दौरान श्रावस्ती नगर निवासी प्रकाश शिवदास वाघमारे ने अपने घर में फांसी लगाकर आत्महत्या की थी। प्रकाश बुट्टीबोरी की एएमसीएल कंपनी में वेल्डर पद पर कार्यरत थे। उन्होंने मरने से पहले सुसाइड नोट में कंपनी के मैनेजर उत्तम ताजने और नवनीत भट्टल द्वारा प्रताड़ित करने की बात लिखी थी। उनकी प्रताड़ना से तंग आकर आत्महत्या करने का उल्लेख किया था। उनके बेटे ईशांत की शिकायत पर जरीपटका पुलिस ने ताजने और भट्टल के खिलाफ धारा 306 के तहत मामला दर्ज किया। पुलिस ने ताजने को गिरफ्तार कर लिया है और भट्टल की तलाश जारी है। पुलिस के अनुसार वर्ष 2015 में प्रकाश पर चोरी का आरोप लगाकर काम से निकाल दिया गया था। इसके बाद प्रकाश ने श्रम आयुक्त के कोर्ट में अपील की थी। श्रम आयुक्त ने प्रकाश के पक्ष में फैसला दिया। इसके बाद भी कंपनी ने उन्हें दोबारा काम पर नहीं रखा। बाद में कंपनी के इस व्यवहार के खिलाफ उन्होंने उच्च न्यायालय में अर्जी लगाई। पाँच साल तक उन्होंने कोर्ट में संघर्ष भी किया, लेकिन न्याय न मिलने से आखिरकार उन्होंने आत्महत्या कर ली।